नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। बिहार में राज्यसभा की 5 सीटों के लिए चुनाव होने हैं। चुनाव आयोग ने इसके लिए अधिसूचना भी जारी कर दी है। बिहार के जिन 5 राज्यसभा सांसदों का कार्यकाल खत्म हो रहा है वे हैं जेडीयू की कहकशां परवीन, रामनाथ ठाकुर, हरिवंश, बीजेपी के सीपी ठाकुर और आर के सिन्हा। राज्यसभा की खाली होने वाली कुल सीटों की बात करें तो 17 राज्यों की 55 सीटें खाली हो रही हैं। बिहार में आंकड़ों के लिहाज से देखें तो इस बार जेडीयू बीजेपी के खाते में 2 सीटें छीन सकती हैं, क्योंकि आरजेडी कांग्रेस की संयुक्त ताकत और विपक्ष के समर्थन से उन, उनके इनमें से 3 सीट जीतने की क्षमता नजर आ रही है। दरअसल राज्य की कुल 243 विधानसभा सीटों में से जेडीयू के पास 70, बीजेपी के पास 54 और एलजेपी के पास 2 विधायक हैं। वहीं विपक्षी खेमे के आरजेडी और कांग्रेस के पास क्रमशः 80 और 26 विधायक हैं, जबकि सीपीआई के पास 3, जीतन राम मांझी की पार्टी हम के पास 1 और एआईएमआईएम के पास 1 विधायक हैं, जबकि 5 निर्दलीय विधायक हैं। वहीं महिषी विधानसभा सीट रिक्त है। सीटों के गणित के लिहाज से देखें तो एक राज्यसभा सीट के लिए 35 सीटें चाहिए। ऐसे में 2 सीटों का नुकसान NDA को हो सकता है। वहीं संयुक्त विपक्ष 3 सीटें जीत सकता है। ऐसे में कहा जा रहा है कि कांग्रेस और आरजेडी में एक तरह से समझौता हो चुका है कि 2 सीटें आरजेडी के खाते में जाएंगी और एक कांग्रेस के पाले में। राज्यसभा की एक सीट आरजेडी कोटे से राज्यसभा सांसद रहे राम जेठमलानी के निधन से भी खाली हुई है। इसको लेकर कोई विशेष जानकारी सामने नहीं आ पाई है। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।